प्रभु का इदास आपका भाई बल्देव संदूर वोपिन क्राइस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं जैसे पिछले दिनों में हमने अलग लग दिनों के बारे में बात की थी जैसे वने बताया था कि हमारे पूरे साल भर में कई परकार के दिनों को हम सेलिबरेट करते हैं और लास्ट टाइम जो था हमने नर्सिस डे को सलिबरेट किया था उससे पीछे जाएं तो हमने मदर्स डे सलिबरेट किया था फिर इस्टर डे सलिबरेट किया था उससे और पीछे जाते हैं तो हम कई और परवों को मनाते हैं जिसमें क्रिसमस डे भी आता है आज जो मैं परमेशर कावचन लेके आँ हूँ प्रभुयस्मसी के जीवन के उपर एक बार फिर आप सबसे बात करने के लिए प्रभुयस्मसी के जीवन के उपर जब हम विचार करते हैं इसको हम चार आश्चरिय करमों में देख सकते हैं जो अद्बुद काम जो है चार प्रवियसमसी का जीवन चार अद्बुद जो है मोजचे कहा जा सकता है पहला जब वो एक बालक के रूप में इस प्रिथी पर आए और दूसरा जब मुर्दों में इसे जी उठे जिसमें उसने शेतान कबर और मुर्दों के डंग को तोड़ा मुर्दों के ओपर विजे को प्राप्त किया और तीसरा जो है वो यह है कि जब वो सद्धे इस प्रिथी पर से स्वर्ग में उठा लिएगे और बाप के दैने हाथ जो है बैठे हैं और चौता फिर वो फिर आएंगे जिस रिती से हमने जा प्रभू के उन दासों ने उसको इस स्वर्ग से पे जाते हुए इस प्रिथी पर से स्वर्ग पे उठा लिए जाते हुए देखा जैसे स्वर्ग दूतों ने कहा था उसी पर कार्ट से एक बार फिर आएगा और उस पर पूरा विश्व देखेगा और अपने सरगदूतों के साथ अपनी मेमा के साथ जिसको बोलते है गाजे बाजे के साथ जो है वो आएगा आकर के न्याए करेगा आज जो हम प्रभीयसमसी के जीवन का जो तीसरा भातपुन मोज्य के रूप में जिसको मैंने अभी बोला है उसको उसके उपर हम चर्चा करेंगे जिसको अशेंशन्ट ये कहा जाता है प्रभीयसमसी का स्वर्ग रोहन प्रभीयसमसी का स्वर्ग रोहन जब हम अपने विश्वास की बात करते हैं हमारा विश्वास है कि प्रभीयसमसी इस प्रिथी पर आया अपनी सिवा को किया और प्रभू की उस योशना को प्रभू ने येसमसी ने उस प्रमेशर की योशना को पूरा करके इस प्रिथी पर अपना जीवन यात्रा पूरे करके वो स्वर्ग में उठा लिये गे जब वो पहली बार आए तो एक नन्ने नमर जो है बल की तरह एक ग्रीब जो है कंगाल घर में आए जो बड़ा सधारन परिवार था उसमें आकर के प्रभू की मर्ची को प्रभू की योशना के उसार वो अ अंतमाम कामों को जाए ये कहें दुखों मसीब्तों को उठा लेते हैं मृत्व की मृत्व के दोरा मृत्व करके वो जीवत हो जाते हैं स्वर्ग रोहन की जा बात कर रहे तो उसमें वो एक नन्ना नमर बढ़ कि लड़की की तोर पर आया था इस समें वो मुर्दों में से जिन्दा होने के बाद एक महान विज्यता की तरह जो है जहां से आय था वहां जा रहा है क्योंकि उसको कोई हरा नहीं सका उसको कोई मार नहीं सकता जैसे हम प्रेरतों के काम उसके दूसरे दियाके 23 और 24 वचन में देखते हैं कि ये हो नहीं सकता था इट वच नट अट आल पॉसिबल कि मृत्तु का वस्व प्रभ्येसुमसि के उपर रहता और प्रभ्येसुमसि जो है इस पृथि पर 40 दिन रहते हैं अब ही वो सारी बाते हैं जब हम 40 दिनों की बात करते हैं तो 40 दिन का मतल है कि प्रभुयस्वम्सी जब 40 दिन जो इस पृतिपा रहते हैं तो वो इसलिए था कि प्रभुयस्वम्सी पक्के परमानों के साथ उन लोगों को उन लोगों के बीच में अपने चेलों को सब को ये बात बता सकें कि वो वास्तम में मुर्दों में से जी उठे हैं वास्तम में कबर उसकी खाली है ऐसे नहीं है जैसे प्रभीयसमसी के जी उठने से पहले वो जो याजिक थे महायाजिक थे प्रभीयसमसी के विरोधी थे जिन्होंने प्रभीयसमसी को कुरूज के उपर उठाया ता, चढ़ाया था, वो प्रभीयसिन सी के Mission के बारे में फिल उस्के पास वो गे, प्रभीयसिन की 벌써 के मुरितू के बाद उसके गाड़ जाने पर, वो गे हैं कि इसने पहले से कह रखा था, कि टीसरे दी मुर्दो में सीजियोटत popped कहीं ऐसा ना हो, हमेंशक खाय कहीं ऐसा नहो कि उसके चेले आदी रात के समया और उसकी दे को ले जाएं और एक और यहां जो है भ्रहम फैल जे इसने उन्होंने पैरेदारों को बुलाया और उन्होंने लगातार जो है प्रभियसमसी के जी उठने तक तीन दिन लगातार जो है वो पैरा देते रहे उनके होते हुए सामर पुन्जैशनी देना चाहते रखना चाहते थे प्रभीयसमसी पूरे पर्मानों के साथ ये थावित करना चाहते तो मुर्दों में से जी उठें एक दिन ने एक हपता नी दो हपते नी एक महीना नी पूरे 40 दिन प्रभीयसमसी उनके बीच में रहे समय समय पर उनको मिले और प्रवियस्मसी उनको स्वर्गे राज की बातें सिखाते रहे यो प्रवियस्मसी ने उनको बातें सिखाई थी उनको प्रवियस्मसी और पक्का करते रहे और फिर हम देखते प्रवियस्मसी चालिस दिन इसलिए इस प्रिटी पर रहे कि अभी तक वो चेलो को पूरा देखने चाहते थे चेलों को परखना भी क्या वह तियार हो चुके हैं जाने की उनका भै कॉफ उनका डर जो है खत्म हुआ है जो नहीं हुआ क्योंकि इससे पहले प्रभियेसम्सी की गुआही देने के लिए तर गे थे प्रभियेसम्सी के साथ खड़ा होने के लिए वो डर हुए थे क्योंकि वच्छन में लिखा है यूदा के ने जब प्रभीयसमसी को पकड़ा है पकड़े जाने के बाद सारे के सारे सारे के सारे चेले जो है प्रभू को छोड़ करके चले जाते हैं उससे पहले हम देखते हैं तो एक जन भी प्रभू के साथ परार्थना करने वाला नहीं था और जब प्रवियस्मसी पकड़ा जाता है सारे भाग जाते हैं पत्रस हिम्मत करता है और उस जगह पर जहाँ प्रवियस्मसी को ले जाए जार वहां तक पहुंचने की वो हिम्मत रखता है और जब पहुंचा उस डेवडी में उस तो प्रवयस्म्सी का उनकार देता एक बार नी दो ratio गयाता है तीन बार इंकार करता है प्रवयस्म्सी के मरत्íveis के बाद दर होए है बेपी थे और वो अपना घर का दो बन करके यहां चेले थे उस बहले कारा में बंद रहते थे बिल्कुल एक तम से दुब के हुए थे यह तमाम जो है चेलों के confidence को देखने के लिए परकने के लिए उनको डार उनके भै को दूर करने के लिए प्रभियस्म सी 40 जिन उनके बीच में रखे आप प्रभी ने उनको परक लिया है खासर के आप युहना के इंजील में पढ़ेंगे प्रभियस्म स जो है अपने चेलों में से एक के साथ बात करते हैं जो समान से समान अर्थार पतर से उससे तीन बार पुछते हैं कि आ तुम उससे प्रेम करता है और तीनों बार यही कहता है हाँ प्रभू तू जानता कि मैं तुससे प्रेम करता हूं और प्रभियस्म सी ने कहा मेरी भीरो को की चरवाही कार और जब इस प्रकार से उनका जो है हर प्रकार से कॉन्फिडेंस को देखते हैं प्रभीयसमसी उनकी त्यारी को देखते हैं और यह समझते हैं कि अब यह आगे सेवा के कारे को अपने उपर अपने उपर ले सकते हैं और इस रिकार्ट से हम देखते हैं कि प्रभीयस्म सी उनके सामने बाहर लुका का समचार जब हम पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है वो उनको ले जाता है उनसे बात करता है उनको आशिश देता है और उनके सामने ही जो है उठा लिये जाता है प्रेरतों के काम में हमने पूछते हैं कि जब ये स्वर्ग की तरफ देख रहे हैं और दो स्वर्ग दूत आकर कि इंसे बात करते हैं हे गलीली पुर्षो तुम स्वर्ग की तरफ क्या देख रहे हो और वो फिर कहते यही येसु जिसको तुमने अपने सामने स्वर्ग में जाते हुए देखा है एक बार फिर यही इसी रीती से स्वर्ग से नीचे उत्रेगा तो यह कुछ जो है बाते हैं जो प्रभीयसमसी के बारे में हम चर्चा कर सकते हैं कि वो मुर्दों में से जी उत्रे के बाद 40 दिन अपने चेलों के साथ रहते हैं 40 दिन उनके साथ रहकर कि उनको सिखाते हैं संगती करते हैं परमान देते हैं और उको भी उपर मानित करना चाहते हैं किसी प्रकार की कोई गुझेश नहीं चोड़ सकते कि कोई भी कोई भी ऐसी ब्रहांती फिलाए जैसे उस समय ट्राइ की गई थी जो है पैसे दे करके कि उस प्रटल भूल चुके थी और वो उठा ले जाने की तो बात ही कुछ और थी तो यहां 40 दिन प्रभियसम से उनके साथ रहने के लिए स्वर्ग में उठा लिए जाते हैं और उठा लिए जाने के और भी कुछ मक्सद हैं हम देखते हैं कि प्रभियसम से 40 दिन यहां रहते हैं तो विश्काल में जाजे का जाए ओल्ड टेस्टेमेंट में प्राने नियम में ने नियम में विश्वानी की गई है प्रभयसमसी भी जो है खुद कई बार अपने जो है इसकी ऊपर बात करते हैं यहां प्राने नियम में और ने नियम में जो है प्रभयसमसी के विश्वानी क की बात हम पढ़ते हैं हम देखते हैं प्रमेश्र का वचल प्रभियस्मसी के स्वर्ग्रोहन मिक के बारे में विश्वानी करता है खासर के हम प्रमेश्र का वचल पढ़ते हैं बजल सहता उसका 68 अध्याय उसका 68 अडाय और उसके 18 वचल में इस परिकार से लिखा है तूं सास के एक वच्छ में पढ़ते हैं मेरे प्रभु से यहोवा परमेश्र की यह वानी है कि तू मेरे दाइनी और बैठ जब तक मैं तेरे शत्रों को तेरे चर्णों की चौकी ना कर दूँ स्वर्ग रोहन के पचात येसु पिता के दहने हाथ बैठ गया है फिर हम लुका के इंजील में पढ़ते हैं उसके नौवे दिहाई के इकावन वचन में जब उसके स्वर्ग उठाय जाने के दिन पूरे हुए तो उसने येरुस्रम जाने का विचार द्रड किया स्वर्ग रोहन प्रमेश्र की योजना में था यूना छे बासट में हम पढ़ते हैं और यह तुम मनुष्ट के पूत्र को जहां वे पहले था वहां उपर जाते देखोगे तो क्या होगा फिर चौद्वे देख के अठाई वचन में प्रमेश्र के वचन में प्रभीयस्व सी कहते हैं यूना चौदा उसके अठाई वचन में मैं जाता हूं मैं पिता के पास जाता हूं क्योंकि पिता मुझसे बड़ा है फिर यूना में हम पढ़ते हैं यूना के बीसमे ध्य में यहां प्रभीयस्व सी जिन्दा हो जाते हैं और प्रभीयस्व सी मरियम से बातचीत करते हैं आप सब जानते हैं मर्यम गमगीन थी दुकी थी परिशान थी बहुत सारी गमजदा थी ठकी हुई थी प्रवियसमसी की मृत्यू के बारे में और उससे भी जादा प्रवियसमसी की मृत्यू दे के जो है चोरी हो जाने के बारे में गैब हो जाने के बारे में वो बहुत चान थी रो रही ती और इदर उद्र ढूंड़ती थी प्रभी असंसे से दिखें तो महले समिचे कहती है यदि तुने उठा ले तो मुझे कह मैं उसे ढूंड़ लोगी मैं उसे उठा ले आउंगी और प्रभू ने उसे पिलाया मर्यम और उसने आपनी भाशा में अर्थात इब्रानी बाशा मैं प्रभू को पुकारा, रभूनी अर्थात, ये मेरे प्रभू, और इस प्रकार्ट से हम देखते हैं, मरियम जो है, प्रभू की तरफ भड़ती है, प्रभू की कदम में जाकर के लिपने का प्रयास करती है, और प्रभू येसु मिसी ने कहा, मुझे मत्सू, क्योंकि अभी तक मैं अपने पिता के पास स्वर्ग में नहीं गया, मैं अपने पिता के साथ अभी तक अपने पिता के पास अभी तक उपर नहीं गया, और आगे प्रभु उसके संदेश देते हैं जाकर कि मेरे भाईयों से कहें कि मैं अपने परमेशर और तुम्हारे परमेशर अपने पिता और तुम्हारे पिता के पास उपर स्वर्ग में जाता हूं और इस पर काड़ से हम देखते हैं कि प्रभु उसमसी अपने स्वर्ग जाने के बारे में जो है खुद भिशानी करते हैं पहले से वो कहे चुके हैं कि प्रभु उसमसी किस पर कार्ड़ से स्वर्ग उठा ले जाएंगे और प्रेरतों के काम हम पहला धहें पढ़ते हैं उसके जो है पहले ग्यारा वचनों में प्रभीयस्म सी जो है हम फिर से आराम करते हैं यहां लुका जो है जिसने प्रेरतों के काम को लिखा है वो बियान करता है कि प्रभीयस्म सी स्वर्ग में उठाए जा रहे हैं और चेले जो है उपर स्वर्ग की और देखते हैं दो स्वर्ग दूख आ करके उनको समझाते हैं कि यही येसू जो स्वर्ग में उठा लिया गया है इस रीती जे ये नीचे आएगा और वचर में लिखा है येसू मुसी के चेले खुशी आनन के साथ जो है वापस आए और जब वापस आते हैं उसके बाद वो कभी भी डर के साथ नहीं बैटे बलके वो राद नाले में जाकर के राद ना करते थे प्रभु की राद ना प्रभु की सूती करते थे प्रमेश्र का धन्यवाद करते थे सूती गान किया करते थे और उस बाला खाना के नहीं अटे और क्योंकि प्र मेरे गवाह होगे यरिसलम में जो अपना घर है सामरिया में जो प्रोस है यूदिया में जो अने जाती है और पुरिथी के कोने तक अर्थात पूरे विश्य में पूरे भूमंडल में जैसे परमेशर का वचन कहता है कि जैसे समुद्र पुरिथी से पानी से भरा हुआ है वैस चेलों में पतर और सभी चेलों ने प्रभु का वचन सुनाया और फिर आगे हम देखते हैं प्रभीयस्च से के ने चेले ने जो खुद कलेम करता है कि मैं मनुश्य के तरफ के नहीं बलके प्रमेशर की तरफ से प्रेरत निक्त हुआ हूँ प्रेरत पॉलस जो है उसने हर जगा पर प्रबू के वच्छन को फैलाया अनेजातियों में हाकिमों के सामने मुझे पदवालों के सामने राजाओं के सामने परमानों के साथ अनेजातियों के बीच में अलगलग परिकार के मूर्ती पूजा के देशों में मिश्यन की तीन यात्रा उसने पूरी करने के बाद परमेशर के पुईतर वच्छन को प्रबयस्मसी की गवाही को प्रवयस्मसी के जिन्दा हो करके स्वर्ग रोहन को पूरी प्रिथमी में उसने हिला दिया प्रवयस्मसी का स्वर्ग रोहन क्यों शुरूरी था पहले चीज हम देखते हैं कि प्रवयस्मसी खुद अपने चेलों को ये संदेश दिया था उनको पहले से ये कहा रखा था कि मेरा तुम्हारे लिए जाना बहुत शुरूरी है और पहले बात प्रभियस्म सी स्वर्ग रोहन क्यों जाते हैं क्योंकि वो अपने चेलों के लिए या अपने लोगों के लिए जगा त्यार करना चाहते हैं यही तो कहा मैं जाता हूं जगा तियार करता हूं ताकि वापिस आँगा तुमको अपने साथ ले दाओंगा ताकि जहां मैं रहूं वहां तुम भी मेरे साथ रह सको और इस बरिकार से हम देखते हैं कि प्रभीयस्मसी जो है चालिस दिन के बार जो है स्वर्ग में उठा ले जाते हैं प्रभीयस्मसी में एक और पृतिग्या की थि पहले जगा पृति पटिग्या की थि के मैं जगात यार कर रहा हूं दूसरी मैं जाओं–दॉसरी कि मैं जाओंगा और तुम्हें अका्र आहायक बेचूंगा जिसे हम यह बोलते हैं कि उसे एक जो है एक कमफर्टर एक शान्ती देने वाला अगवाही करने वाला हर जगा पर उनकी तरसे बोलने वाला उनकी गवाही देने वाला अर्थाथ एक एड़ोकेट एक वेबचाई भेजुगा पवितर आत्मा सत्यकात्मा जो उनको सारी बाते आने वाले सारे समय की सारी बाते बताएगा और ये जब तक प्रभियस्म से इस प्रिच्छी पर से उपर नहीं उठाए जाते स्वर्ग में अपने उस जगा पर नहीं जाते तो वो जगानी त्यार करेंगे और वो जो है वादा किया हुआ पवितर आत्मा जा वो सहाइक इन इसको लेते हैं कि जैसे कोई जो घर का मालिक है अपने बच्चों को कुछ जो है उनसे बातचीत करता है और कुछ समय जो है अपनी जिम्मिवारी की वैसे इदर उदर जाने के लिए वो कहता है और आगे उनको ये के ऐसे कहे कि मैं जाता हूँ इतने दिन के लिए बार और मेरे पीशे तुम्हारे अंकल तुम्हारे साथ रहेंगे जा तुम्हारे बड़े बाई जो हैं वो तुम्हारी अगवाई करेंगे तुम्हारे सब बातों में तुम्हारी रहनमाई करेंगे तुम्हारे सब काम करने में वो तुम्हारी सायता करेंगे इसी परिकार से प्वित्रताई का अत्मा जो उनकी मदद करेगा जो कमी कमजोरी के समय में उनको सामर्त देगा सांतावना देगा भूलने के समय उनको सब कुछ याद कराएगा प्रवियसमसी की बातों को लेके आएगा और जब उनको कोट कुछैरियों के सामने विपरीत परिश्टियों का स जबाब देगा और वह संसार को पाप धार्मिकता और न्याय के लिए निरूतर कर देगा। Firm हम देखते हैं प्रभृयसमसी का जो स्वर्ग रोहुन है वो इसलिए भी है किश। प्रभीयस्म सी इस प्रित्व कर नहीं था प्रभीयस्म सी अपने चेलों से भी कहा अपने बारे में कहें कि हम इस जो है संसार के नहीं हैं और प्रभीयस्म सी को भी अपने चेलों को प्रभीयस्म सी कहते है यू आर नाट आफ दिस वर्ड तुम इस संसार के नहीं हो मैं एक ब प्रवयेसुमसी भी संसार का नहीं था वो संसार में कुछ कारी करने के लिए भेजा गया था उसका घर स्वर्ग में था उसका घर वो आधी से अनाधी से शुरू से अरम से परमेश्र के साथ था स्रिस्री के समय उससे पहले अनाधी काल तक जो है वो परमेश्र से निकलता है स्रिस्री के समय परमेश्र के साथ था और हम और जमों पर जो है हम समय समय पर देखते हैं कि वो परमेश्र के साथ था इस समय देधर्ण करने के द्वारा वो इस पृत्थी पर आता है ताके हमारे लिए उन तमाम विदियों को उस सारी विवस्ता को पूरा करें और हमारे लिए परमेशिर के पास महुंचने का हमाले स्वरिक पर फिर उठाए जाने का उस रास्ता को तैयार करें उससे पहले जितने भी है खासत के यहना जैसे प्रब के जो अगन दूता है उन्हों प्रबुने रासे को तैयार किया प्रबुने काम पूरा किया अब वो दूसरा काम करने के लिए जा रहे हैं जगा त्यार कर रहे हैं और वो उसने कहा मैं तुम्हारे लिए सहाइक भेजूंगा उस सत्य को आत्मा को भेजूंगा जो अलग लग जगों पर तुम्हारी मद करें होंगे तुम्हारे लिए खड़े होंगे और जाब हम पुईत्र आत्मा की बात करते हैं पुईत्र आत्मा एक वो चीज है एक वो व्यक्तित है सौरी चीज नहीं एक वो सक्षियत है एक वो व्यक्ति है जो तीनों में से पिता पुत्र पुत्रात्मा में से एक है वो परमेश्र है वो ये सुमसी है वो पुत्रात्मा है जो एक है वो बाप और बेटे के साथ एक है बराबर है उसकी बाप और बेटे के साथ अराधना की जाती है वो भी पहले नभीयों की जुवानी बोलता था फ फिर वो उसका काम प्रभू के जाने के बाद स्वर्ग से जब उत्रेगा पैंटिकोज के दिन के बाद उसका काम फिर से अरहाम हो जाता है तो हम देखते हैं Hä के वह एक advocate है अभी a आडवोकेट के बारे में वेविचाई के बारे में हम बात करते हैं जो करने के लिए न्याए चुकाने के लिए उस बोलता है यह यहां और्ताफ़ी को प्वित्रताई का आत्म जिसको वह प्रमेशिय का आत्मा के जब आएगा तो वह हम सब लोगों के लिए विश्वासियों के लिए उस advocate का काम करें वैं जब शैतान तरह तरह के दोश लगाएगा जब शैतान के लोग जो तरह तरह के वो दोश फर्मेशर के लोगों के उपर लगाएंगे लुष तमाम जो है दोश को प्रवच्च्ट के सामने लाए जाएगा और प्रवच्ट से भी इस चीज़ की इस क्वाई भी बनाया है अब ये संसार के बातों में संसारी करीती रवाजों में शरीर की अब इलाशों में अब ये नहीं है अब एक ही अब इलाशा है कि कैसे भी प्रभू को उपर सन कर सके क्योंकि शेतान तरह तरह से जो है अपने प्रभू के लोगों के उपर बाते लगाता उनकी ब बेगरोन की बाते की जाती है बेगरोन की बातों को ला करके पिछले सालों में क्या करते रहे है इसका पिश्रा जीवन क्या होता है उसको ला करके दोश लगाए जाता है ताके उस व्यक्ति को एक बार फिर से उसकी हिमेश को टानिश किया जाए और वो एड़ोकेट जो है वो को निरुत्र कर देता है। फिर हम प्रभईयस्य terse के जाने के एक और वजह देखते हैं। और वह वजह यह। ुस्सि ने अपनी पृथीव पर की एक एक उद्धार करता की एक चुठ कारा देने वाले की पापों से बुचा करके पिता परमेशन के मुझी की एक मुक्तिदादा की भूमी का को पूरा कर दिया है अब उसका दूसरा कार ये स्वर्ग में है वो भूमी इस काम को पूरा करके स्वर्ग में चले गए है आप वो दूसरा कारे करेंगे मद्यस्ता का काम इं जी उठा, आस मन पार गया, पचड़ गया, और बाप के दाइनी और बैटा है, बाप के दाइनी और वो प्रार्थना करता है, जैसे अभी बोला गया, वो जब शेतान, उसके लोग, तरह तरह के दोस्त, प्रतिरोश, तरह तरह के जो है, कमिया निकालेंगे, प्रभयस्म सी प समया, प्रभयस्म सी मद्यस्ता का काम कर रही है, ताकि शेटान के जलते, तीरों को वो, उसकी किसी भी जो, जो हुआ थियार को, जो किसी भी अरौब को, जो है, वहाँ से, खार्ज कर सके, और पवितर आत्μα के भीज़े जाने वाले को, भीज़े जाने के लिए, ताकि प्र प्रभु ये सुमसी के इस पृत्रिपार के जाने के और भी कुछ ऐसे कारणों के बारे में जानते हैं प्रभु को सदा सदा के लिए युगों युगों का लिए सब शक्तियों सब परधानों के लिए प्रधानतों के उपर जो है उसको आनंत काल की प्रधानता देने के लिए जा उसको राजा बनाने के लिए हम सब जानते हैं कि प्रभ्यस्म से पैदा हुए हैं राज करने के लिए प्रभ्यस्म से प्रिथि पर आए हैं वो राज करने के लिए और उसकी जैसे पहले भी कई बार हम इसको देख सके हैं कि उसकी जो प्रभुता है उसका राज जो है इस पृतिपर का नहीं है लोगों के लिए नहीं है लोगों के उपर नहीं है बलकि उसका राज जो है वो सुर्गी राज है उसका राज आत्मों का राज है उसके राज में जो है आनंद काल की शान्ती हमेशा हमेशा का आनंद कोई मुरित्यों कोई दुख कोई सताव नहीं होगा तो हम प्रमेशर के इस सारे प्रबंद के लिए के प्रभीयसमसी आए, प्रभीयसमसी मारेगे, प्रभीयसमसी गाडेगे, प्रभीयसमसी जीवत होगे और वो स्वर्ख में उठा लिएगे, हम प्रमेशर का धन्यवाद देते हैं, इस फिस्यों की पत्री उसमें हम देखते हैं के प्रभू प्रमेशर जो है आपने वचन में इस चीच को जो है एक बार फिर जो है सावित करते हैं के प्रभूयस्म सी सब चीचों के उपर तमाम बातों के उपर वो परधान एक बार हम इंफिस्यु की पत्री उसके पहले द्याय को 20 से आगे वचनों को पड़ेंगे प्रमेशिर का वचन कहता है जो मसी में किया गया उसको मरे हुओं में से जिला कर स्वर्गिय स्थानों में अपनी दाइनी होर सब परकार की परधानता और अधिकार और सामर्थ और प्रभुता के और हर एक नाम की उपर दो ना केवल इस लोक में पर आने वाले लोक में भी लिया जाएगा बिठाया और सब कुछ उसके पाउं तले कर दिया और उसे सब वसु का शिरोमनी ठेहरा कर खलीसियों को दे दिया और इस परकार्ट से हम देखते हैं कि प्रभुयेसुमसी को आनंतकार का राजा होने के लिए अरंतकार के शिरोमनी होने के लिए प्रभुयेसुमसी को जो है हम सब के लिए दे दिया कि आने वाले समय के बीते समय में यूगान यूग के लिए वो परधान ठहरे हो सब के उपर राजा ठहरे इसलिए परमेशिर का वचन जो है इफिस्यू की पत्री के दूसरे दिया में कहता है दूसरे जय का चे वचन कहता है यहां लिखा गया है दूसरे जय के चे फिचियों उसका दो और उसके चे वचन और साथ वचन में और मसी येशु में उसके साथ उठाया कि वह अपनी उस किरपा से जो मसी येशु में हम पर आने वाले समयों में अपने अनुग्राय का असीम धन दिखाए और इस परकार से जो है आने वाले समय के लिए जो है परमेशिक की उस मेहमा में उस असीम धन में विश्वासियों को शामल करने के लिए प्रभी येसम सी का स स्वर ग्रोहन अनिवार ये था जैसे हम सब जानते हैं प्रभी एसमसी ने अपने चेलों से कहा था जब यूना के इसु समचार के चौद्वे द्यामें प्रभी एसमसी अपने चेलों को कहते हैं मैं जाता हूं प्रभी एसमसी उनको सांतामना देते हैं उनको बताते हैं और ज रोहन करना उठा ले जाना हम विशासीं के लिए प्रभु के लोगों के लिए लभ की बात है बहुत हामारे फाइदे की बात है जैसे अम अलाग अलाग जो है तरीके से वचनों में देख रहे हैं कि किस परकार प्रभीयसमसी स्वर्ग में उठा ले जाते हैं और स्वर्गिस्तानों की पुर्धानतों में हमें हिस्सेदार बनाते हैं अभी ये दूसरे देखे छे और साथ वचर में पढ़ते हैं कि उसको जो हमें ले लिया हमें स्वर्गिस्तानों की सब प्रकार की आश्चों चे परिपून किया और इसलिए भी प्रभु ने ये सब कुछ किया प्रमेशर ने प्रभी ये सुमसिका स्वर्ग रोहन के हम आने व होते हैं उसके सारे प्रबंद के लिए हर इंतजाम के लिए जो परमेशर हम सब के लिए करता हमारे लिए करता है ताकि हम उसके दुवित्यागमन के लिए अपने आपको तयार करते रहें फिर हम इसके आगे वड़ते हैं तो परमेशर का वचन कहता है प्रभू का स्वर्ग में जाना जो है हम सब के लिए एक अनुग्रे का द्वार अनुग्रे कशिः तयार करता है इब SS की पत्रि उसके चौत्र दहे में हम आते हैं और उसके चार बचन में हम देखेंगे एक डहे के तीन वचन में देखेंगे और फिर हम जो है 14 वचन में अलग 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 परकाड से कैसे प्रभु हमें प्रभुयस्मसी के स्वर्ग रोहन के उसके असेंशन के अलग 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 तरीके से हमें लापानमीत करते हैं क्या आशिश मिलती है प्रभुयस्म सी के स्वर्ग में उपर उठा लिये जाने के लिए परमेश्र का वचन हम पढ़ेंगे इब्राणियों की पत्री चारद है और उसका चौद्वा वचन इसलिए हमारा ऐसा बड़ा महायाजिक है जो स्वर्गों से होकार अर्थाद परमेश का पुत्र येशु जो तो आओ हम अपने अंगीकार को दिर्टा से थामे रहें क्योंकि हमारा ऐसा महाजाजिक नहीं जो हमारी निर्बलतों में हमारे साथ दुखी न हो सके बन्वे सब बातों में हमारे समान पर खातों गया तो भी निश पाप निकला इसलिए आओ हम निक्ट हिया बन कर चलें कि हम पर द्याहू और वह अनुग्रय पाएं जो अवश्क्ता के समय हमारे साहता करें हम परमेशर का धन्यवाद देते हैं प्रभी असुम्सी के अश्यंसन के प्रभी असुम्सी के सवर्ग्रोहन के लिए कि प्रभी असुम्सी के सवर्ग्रोहन के द्वारा परमेशर हमें वो तमाम आशिशे देता है हमें वो जो है इस समय वचन में रिखा वो हमें हियाव देता है हियाव से परमेशर के जो है सिहासर के पास जाने की अप्रोच करने के लिए अक्सेस करने के लिए प्रभु का वचन हमें उच्साहित करता है क्योंकि वो कहत तरह परखा गया, हमारी तरह उसकी भी प्रीक्षा होई, हमारी तरह भी उसने दुख सुख भेगे, प्रन्तु वो निश्पाप निकला, किसी भी परकार की प्रीक्षा में वो गिरा ने, वालके प्रीक्षाओं के उपर फते पाई, और एक जगा पर हम ये भी पढ़ते हैं, क हम दो है, उसके तीसरे धैका, पहले धैका, तीसरा वचन देखी, बहुत ही आनन्द आता है, इन पवेतर वचनों को पढ़ने के द्वारा, आशिश मिलती है, लिका है, वे उसकी महमा का परकाश, और उसके तत्व की चाप है, और सब वस्वों को अपनी सामर्त के वचन में संभालता है, वे पापो को धो कर उचे स्थानों पर महमा में, महा महमा में के दाहिने हाथ जा बैटा, और स्वर्ग दोतों से उतना ही उत्तम ठहरा, जितना उसने उन्चे बड़े पद का वारिशों कर उत्तम नाम पाया, इसलिए परमेश्र का धनिवाद देती हैं, प्रमेश्र का धनिवाद देते हैं, प्रमेश्र की सूती, परमेश्र की परसंसा करते हैं, जैसे अभी हमने देखा, एक और आशिश मिलती है, कि वो पृतिपर हमें जो है, एक एक जो है, हमें एड़ोकेट वे देता हमें विपचाई देता हमें एक साइक देता है, जैसे हम कितनी बार इसको देख चुके है यूना की जो है सुसमाचार में कि प्रभू ने एक पृतिग्या की है कि मैं जाओंगा तुम्हारे लिए एक सहाइक भीड़ूँगा इसके उपर मैं जादा नहीं बोलूँगा क्योंकि पहले भी बोल चुका है लेकर परमेश्र का धनिवाद देता हुए जो हमारा लिए सहाइक भीता है हमारा लिए घर था आकर हर समय में हर हलात में प्रभू जो है हमारी मदर कर सके प्रभू हमारी सायता कर सके हम प्रमेशर का धन्यवाद देते हैं और प्रमेशर का धन्यवाद देते हैं क्योंके प्रभू के स्वर ग्रोह ने हमें अलग प्रलग परकार के आत्मिक दान आत्मिक वर्दान जो है प्रदान किये है करंतियों की पत्री मे उसके बारविद्य है में दानों वर्दानों की बात होती है वहां अलग-लग से वहां की बात होती है यह ऐआ फिस्उ की पत्री चोटे यमन एक बाई फिर हम प्रमेशिर का वचन पड़ते हैं और लगाग परिकार के लोगों को नुक्त किया है आई एक बार फिर हम इस वचन को देख लेंगे और मैं बारे वचन से पीछे पढ़ूँ पीछे जा करके पढ़ूँगा आठ वचन से इसलिए वो कहता है वो उचे पर चड़ा और बंदियों को बांद ले गया और मुझे उन्षियों को दान दिये उसके चड़ने से और क्या पाया जाता है केवल ये कि वह पृत्री की निचली जगाओं में उत्रा भी था और जो उत्र गया वही जो सारे आकाश के उपर चड़ भी गया के सब कुछ परिपून करे और उसने कुछ को प्रेरित निच्ट करके और कुछ को भिश्वक्ता निच्ट करके और कुछ को सुसमाचार सुनाने वाले निच्ट करके और कुछ को रखवाले और उपदेशिक निच्ट करके दे दिया जिससे पुवित्र लोग सिद्ध हो जाएं और सेवा का काम किया जाएं और मशी की दे उन्ती पाएं प्रमेश्र का धन्यवा देते हैं प्रभू के प्रबंद के लिए जो प्रभयस्म सी के पुनर्थान के द्वारा प्रभू करते हैं और फिर इस समय में आखरी बात आप लोगों के बीच में प्रभयस्म सी के पुनर्थान की करना चाहूंगा वो यह है कि प्रभयस्म सी का पुनर्थान हमें प्रभयस्म सी के द्वित्र आगमन के लिए त्यार करता है यह कहा जाए कि प्रभू का आखमन हमें प्रभू के आने की प्रतीक्षा की लालसा पुनर्थान करता है जैसे कि हम देखते हैं प्रेर्थों के काम खास तरके उसके पहले द्हाय में और प्रभू के वचन में हमने पढ़ा है पहला जाए ग्याना वचन के जब प्रभीयसमसी स्वर्ग उठा लिया जाते हैं और प्रभीयसमसी के चेले आकाश की तरफ देख रहे हैं प्रभीयसमसी के जाते हुए वचन में लिखा है वो उठा लिया गया उनसे बात कर रहा उनको आशिरवा दिया आशिर दी और उनसे देखनी पा रहे हैं और वो ओज लोग है छिप गया और वो अभी भी कहां चुपा उस जगा की तरफ टिक टिकी लगा करके देख रहे हैं और ऐसे में स्वर्गदूत उनके पास आते हैं उनसे बात करते हैं कि हे गलीली पुर्शो तुम आकाश की तरफ क्या देख रहे हो यह ही येसु जो तुम्हारे सामने जिस रिती से उठाया गया है उसी रिती से वह स्वर्ग में के से नीची आएगा और मेरे प्रियों प्रभीयसम सी का जैसे जो है जो अभी प्रभीयसम सी स्वर्ग में गये हैं बहुत सारे लोगों को 40 दिन तक जो है मिले काम किया उनके से उनको तयार करके उनको जो है कमिशन दे करके खुद अपनी जो है स्वर्गिये सेवा जो याज की सेवा जो इस समय वह जो है मद्यस्ता का काम कर रहा उसको करने के लिए चले जाते हैं और जो है ऐसे वचन में लिखा है एक हम गीत भी गाते हैं कि नीले आश्मा के पार मेरा ये सु्रेट अहां हम मिलेंगे बादनों पर देखेगा सारा जमां हालेलुया उसमेन देखेगा याप प्रवियसमसी सथी का दुवित्तियांगंन होगा सारा जहान देखेगा चाति पिटेंगे खुश हमनाएंगे आनि मुनाएंगे क्योंकि वचन में लिखा है दोनों परिकार के मुर्दे जी उठेंगे, जिन्होंने अच्छे काम किये हैं, और जिन्होंने अच्छे काम नहीं किये, अच्छे काम अर्थार जिन्होंने अपने जिन्गी में प्रभू को अपना प्रभू माना है, प्रवियस्मसी को ग्रहन किया, प्रमेश्र की संतार बने उसकी विद्यों, हुक्मनियों में वच्चनों को पूरा किया, उसकी आत्मा के चलाये चले हैं, वो लोग आनंद के साथ, उस जो है आनंद काल के मिरास को प्राप्त कर दूए, उसके स्वर्गी राज में जाएंगे, और वो लोग जो हर परिकार की अविलाशा से, आखों की अविलाशा, श्रीर की अविलाशा से, जो परमेशिर के वच्चन के खिलाफ, जो उन्होंने परमेशिर के पुत्र के समसी का अनादर किया है, तिर्शकार किया है, जो आज भी उसको अभी तक भी नहीं मानते हैं, मेरे प्रियों, उन सब के लिए वो दिन चाती पीठने का दिन होगा, उनके लिए विलाप करने का दिन होगा, और दातों के पीठने का दिन होगा, क्योंकि उन्होंने उन मौकों को जो उनको दियेगे, वियर्थ में जाने दिया, मेरे प्रियों प्रभुयसम सीख आए, प्रभुयसम ने सेवा की, प्रभुयसम सीख स्वर्ग में उ आज भी जैसे हमने इब्रान्यू की पत्री में चौथे ध्याय में पड़ा है वो अनुग्रे का सियासन जिसको इंग्लिस में एते हैं मर्सी एंड ग्रेश दिया और अनुग्रे का दुवार खुला है वहां जाने की प्रेटों की काम में जो है जो है अपील की यह है याव दिया गया है जो प्रवियस्म्सी के स्वर्ग रोहन के समय में ऐसे महाजाज की बात हो रही है और जिसके लिए पौर्स इफिश्यो की पत्री के छेद है के दस वचल से आगे कहता है इसलिए हमें तयार रहना है हमें प्रमेशिर के उन तमाम जो है हत्यारों को अपनाना है ताके शेतान की हर स्टटजी के खिलाव शेतान की हर चाल के खिलाव शेतान की हर तीर के खिलाव जो है जलते हुए तीरों को बज़ाने वाली सामर्थ को हमने प्राप्त करना है हैं ताके जब प्रभीयस्म्सी का द्विति आगमन होता है मेरे प्रियों हम उसके साथ उठा लिए हम उसके उन तमाम धने लोगों के बीच में आएं जिन के लिए वो जगा त्यार करने के लिए क्या हो। प्रभु हम सब की साहता करें कि यह यह जो प्रभु यह सुम्सी का जो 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 यह जो उसका स्वर्ग्रोहन है हम सब के लिए बहुत धने हो बहुत आश्चिश में हो एक वर फिर आखर में मैं आप सब को हैफ्पी अश्चन संडे कहता हुआ आज की इस वर्चन को मैं यही से बंद करता हूँ प्रभु आप सब को आश्चिश दे धन्यवाद यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप से विनुती है कि आप इसको सब्सक्राइब करें लाइक करें और आगे शेर करें ताके और भी इस वर् लावान भी तो करके प्रभु के लिए युदा बन सके प्रभु के सिवक सिवकाएं विश्वासी बन सके बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु आप सबको आश्चिश दे हैं